नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य के 108 बालू घाटों का फिर से होगा टेंडर। शिक्षकों के वेतन बढ़ोतरी के लिए डेटा अपलोड करने की तारीख बढ़ी। Bihar में सप्ताह भर और बहेगी शीतलहर। सूबे में physical teacher बहाली की प्रक्रिया एक और कदम बढ़ी। शहरों के Anganwadi केंद्रों में बच्चों की संख्या बढ़ाने के लिए चलेगा अभियान। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षकों के वेतन बढ़ोतरी के लिए डेटा अपलोड करने की तारीख बढ़ी। Bihar के पंचायत और नगर निकाय के लगभग तीन दशमलव पांच सात लाख शिक्षकों के वेतन में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हो चुकी है, जिसको लेकर अब सभी शिक्षकों के संशोधित किए गए सैलरी का निर्धारण इस महीने पूरा होना है, जिसको लेकर अब शिक्षा विभाग ने एक बार फिर बीस जनवरी यानी कि कल तक का समय सभी जिलों को दिया है, जिसके तहत बीते दिन माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से समीक्षा बैठक में सभी जिलों के डीईओ और डीपीओ को निर्देश दे दिया गया कि बीस जनवरी तक हर हाल में शिक्षकों के वेतन बढ़ोतरी के साथ डेटा को अपलोड कर दिया जाए। आपको बता दें कि इससे पहले इकतीस दिसंबर तक ऑनलाइन कैलकुलेटर से डेटा अपलोड करना था, बाद में इसे बढ़ाकर छह जनवरी और फिर चौदह जनवरी कर दिया गया था, लेकिन अब बीस जनवरी तक सभी शिक्षकों के डेटा को एनआईसी द्वारा तैयार ऑनलाइन पर कैलकुलेटर सॉफ्टवेयर पर अपलोड किया जाना है, जिसके बाद इक्कीस से पच्चीस जनवरी तक शिक्षक किसी तरह की गड़बड़ी पर आपत्ति दर्ज कर सुधार करा सकेंगे। Bihar में सप्ताह भर और बहेगी शीतलहरी। देश के उत्तर पश्चिम क्षेत्र से आने वाली पछुआ हवा के प्रभाव से Bihar में भीषण शीतलहरी चल रही है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के वैज्ञानिकों की माने तो फिलहाल इससे राहत मिलने की संभावना भी नहीं है। हवा में कनकनी इस कदर बरकरार है कि धूप निकलने के बावजूद भी तपिश का लेश मात्र एहसास नहीं हो रहा है। बीते दिन न्यूनतम तापमान में ढाई डिग्री सुधार हुआ, लेकिन उत्तर Bihar के कई जिलों में कनकनी जारी है। मौसम विभाग के अनुसार ठंड का कहर अगले सप्ताह तक जारी रहेगा। इस दौरान मौसम वैज्ञानिकों ने कहा है कि आने वाले तेईस या चौबीस जनवरी को बारिश की भी संभावना है और इस अवधि तक तेज पछुआ हवा चलने के आसार है, जिस कारण ठंड में वृद्धि होगी। सूबे में physical teacher बहाली की प्रक्रिया एक और कदम बढ़ी। Bihar में आठ हजार तीन सौ छियासी पदों पर physical teacher की बहाली को लेकर शिक्षा विभाग की तरफ से एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है, जिसके बाद ये साफ हो गया है कि जल्द ही इन शिक्षकों की बहाली को लेकर प्रक्रिया आगे बढ़ने वाली है। इसके तहत शिक्षा विभाग ने सभी आठ हजार तीन सौ छियासी शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य निदेशक के पदों को जिलावार आवंटित कर दिया है। इस प्रक्रिया के बाद अब सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी अपने अपने जिलों में विद्यालयवार और नियोजन इकाईवार पदों को आवंटित करेंगे। इस दौरान जिस मध्य विद्यालय में सबसे ज्यादा नामांकन हो रहे हैं वहां ज्यादा पदों को प्राथमिकता दी जाएगी। वहीं जहां पहले से physical teacher मौजूद है वहां ये पद आवंटित नहीं होंगे। इसके तहत सभी डीईओ को आदेश मिले हैं कि वो चौबीस जनवरी तक सभी विद्यालयों के लिए पदों को आवंटित करने का काम करेंगे। राज्य के एक सौ आठ बालू घाटों का फिर से होगा टेंडर। राज्य के आठ जिलों में बालू घाटों का दोबारा टेंडर निकाला जाना है। हालांकि वहां के पिछले टेंडरों को रद्द कर दिया गया था। इसके तहत पटना समेत औरंगाबाद, रोहतास, भोजपुर, लखीसराय, जमुई, गया और सारण के करीब 108 बालू घाटों का दोबारा टेंडर किया जाना है, जिसके तहत इकतीस जनवरी से लेकर दो फरवरी तक टेंडर की प्रक्रिया शुरू होगी। बताते चले कि Bihar सरकार के खनन निगम ने सभी एक सौ आठ बालू घाटों को लेकर टेंडर जारी किया है, जिसे भरने की अंतिम तारीख सत्ताईस जनवरी है। इच्छुक लोग सत्ताईस जनवरी तक आवेदन भर सकते हैं, जिसके बाद इकतीस जनवरी से दो फरवरी तक के बीच टेंडर खोल दिया जाएगा। आपको बता दें कि बालू की कमी ना हो, इसको लेकर भी ध्यान रखा जा रहा है, जिसके तहत पहले ही करीब दो सौ घाटों का टेंडर हो चुका है, जहां खनन भी शुरू हो चुकी है। वहीं बालू की कीमत भी बाजार में सामान्य होने लगी है। शहरों के Anganwadi केंद्रों में बच्चों की संख्या बढ़ाने के लिए चलेगा अभियान। राज्य के शहरी क्षेत्र में चल रहे Anganwadi केंद्रों में बच्चों की संख्या बढ़ाने को लेकर अभियान चलाया जाएगा, जिसके तहत ज्यादा से ज्यादा बच्चों को इन केंद्रों पर आने के लिए प्रेरित किया जाएगा, जिसके तहत शहरी Anganwadi केंद्र को प्ले स्कूल की तर्ज पर बेहतर करने को लेकर तैयारी हो रही है, ताकि इन केंद्रों पर ज्यादा से ज्यादा संख्या में बच्चे आ सके। आपको बता दें कि बीते दिनों विभागीय समीक्षा में ये बात सामने आई है कि शहरी Anganwadi केंद्र पर बच्चे घट रहे हैं, जिसको लेकर Bihar में तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के Anganwadi केंद्रों की तर्ज पर ही प्ले स्कूल के रूप में केंद्रों को तैयार किया जाएगा, जिसके लिए जिन केंद्रों पर बच्चे कम होंगे उन्हें पास के Anganwadi केंद्र में शामिल किया जाएगा, जहां बच्चों की संख्या कम है। साथ ही बच्चों के विकास संबंधित सुविधाएं मुहैया कराई जाएंगी। शिक्षा का हब बनेगा पटना का Mithapur Bus Stand इलाका। राजधानी पटना में आप में से कईयों ने कभी ना कभी मीठापुर का इलाका जरूर घुमा होगा, क्योंकि पिछले साल तक वहां अंतर्राज्यीय बस स्टैंड हुआ करता था, लेकिन बीते साल ही इसे बंद करके बैरिया शिफ्ट कर दिया गया, जिसके बाद लगभग तेईस एकड़ की खाली जमीन मीठापुर में मौजूद है और अब इसे खाली जमीन पर Bihar सरकार एजुकेशन हब बनाने की तैयारी कर रही है। इसके तहत Bihar सरकार के मुख्य सचिव ने पटना डीएम को चिन्हित भूखंड का आवंटन जल्द कराने का निर्देश दिया है, जहां पर तीन नए विश्वविद्यालय बनाए जाने हैं। आपको बता दें कि तेईस एकड़ की जमीन को अलग अलग ग्रुप में बांटा गया है, जिसके तहत ए और बी ग्रुप में पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय, Bihar चिकित्सा शिक्षा और Bihar तकनीकी शिक्षा विश्वविद्यालय बनाया जाना है। वहीं ग्रुप सी में सभी शिक्षण संस्थानों के लिए संयुक्त रूप से outdoor, indoor stadium, shopping complex, स्वास्थ्य केंद्र और फायर स्टेशन बनाने का प्रस्ताव है। वहीं भाग डी और ई में परिवहन सुविधाएं बहाल की जाएंगी। आपको बताते चले कि जमीन आवंटन को लेकर तैयारी शुरू हो चुकी है। CM Nitish के करीबी विधायक Gandhi Maidan में कराएंगे पियक्कड़ सम्मेलन। Bihar में शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू करवाने के लिए CM Nitish कुमार हर संभव प्रयास कर चुके हैं, लेकिन जहरीली शराब बेचने और पीने वालों ने सरकार के कानून पर सवालिया निशान खड़े किए हैं। इसको लेकर आजकल पूरे राज्य का माहौल गर्म है, जहां भाजपा और जदयू में मतभेद जारी है, तो वहीं पूर्व सीएम जीतन राम मांझी भी कानून पर पुनर्विचार करने की सलाह दे रहे हैं। इस बीच अब सत्ताधारी जदयू के ही पूर्व विधायक और सीएम के करीबी माने जाने वाले श्याम बहादुर सिंह ने बड़ा बयान दे दिया है, जिसके तहत एक वायरल वीडियो में वो कहते नजर आ रहे हैं कि ठंड खत्म होने के बाद Gandhi Maidan में पियक्कड़ सम्मेलन कराएंगे। वहीं सिवान में भी वो यह सम्मेलन कराने का ऐलान कर चुके हैं। उन्होंने कहा है कि इससे पता चल जाएगा कितने लोग शराब पीने वाले हैं और कितने नहीं पीने वाले हैं। साथ ही शराबबंदी पर तेजस्वी यादव का भी समर्थन करने की बात कही है। जहरीली शराब कांड को लेकर chirag ने राज्यपाल और सीएम को जारी किया पत्र। Bihar सरकार के शराबबंदी के दावों और इसकी सच्चाई कितनी उलट है, इसकी जानकारी आपको भी होगी।
अगर नहीं तो नालंदा में जहरीली शराब से कई लोगों की जान जाने की खबर सुनने के बाद आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। वहीं Bihar सरकार के शराबबंदी के मोर्चे से विपक्ष और सत्ता पक्ष दोनों ही वाकिफ है। यही कारण है कि एक ही दल में होने के बावजूद इस मुद्दे पर सबकी राय अलग है और chirag तो पहले ही CM Nitish के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। वहीं इस मुद्दे के बाद तो वो और भी आक्रामक हो गए हैं। यही कारण है कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जमुई सांसद chirag पासवान ने नालंदा जहरीली शराब मामले को लेकर के Bihar के राज्यपाल फागू चौहान और CM Nitish कुमार को पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने Bihar में जहरीली शराब से एक के बाद एक हो रही घटनाओं पर चिंता जताई है। Lalu समेत 16 आरोपियों ने लगाई वर्चुअल हाजिरी। चारा घोटाले से जुड़े एक मामले में बीते दिन पटना सीबीआई टीम की विशेष अदालत में राजद सुप्रीमो Lalu प्रसाद यादव समेत घोटाले में संलिप्त सभी 16 आरोपी अपने अपने वकील के साथ वर्चुअल मोड में सुनवाई के दौरान जुड़े। बताते चले कि फिलहाल मामले में अभियोजन गवाह को लेकर के सुनवाई हो रही है, मगर सीबीआई ने अब तक अभियोजन गवाह पेश नहीं किया, जिसको लेकर सीबीआई के वकील ने कहा है कि कोरोना संक्रमण के कारण वर्चुअल मोड में सुनवाई हो रही है, जिससे अभियोजन गवाह आने में असमर्थ है, जिसके बाद कोर्ट ने अब अभियोजन गवाह पेश करने की तारीख को बढ़ा दिया है। इसके तहत अब सीबीआई 16 फरवरी को अभियोजन गवाह पेश करेगी। आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण के कारण पटना के सभी कोर्ट में उनतीस फरवरी तक के लिए फिजिकल सुनवाई बंद रहने वाली है। Bhojpuri superstar Khesari Lal यादव पर Nepal में भड़की भीड़ ने मचाया बवाल। भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव पर Nepal में जमकर बवाल होने की खबर आई है। ये बवाल उनके चाहने वालों ने ही किया है। दरअसल Nepal में खेसारी लाल यादव के एक कार्यक्रम में ना पहुंचने पर बवाल हुआ, जिसके तहत गुस्साई भीड़ ने सैकड़ों कुर्सियां तोड़नी शुरू कर दी, साथ ही चार स्कॉर्पियो को भी जला दिया। दरअसल विराटनगर में खेसारी को एक कार्यक्रम में शामिल होना था, जहां वो अपनी टीम के साथ पहुंच चुके थे, लेकिन उस कार्यक्रम के लिए प्रशासन की अनुमति नहीं मिली थी, जिसकी खबर आयोजन ने अभिनेता को नहीं दी थी। वहीं प्रशासन की सख्ती के कारण खेसारी लाल कार्यक्रम में शामिल नहीं हुए, जिससे कार्यक्रम के लिए टिकट खरीद चुकी भीड़ उग्र हो गई। वहीं घटना के बाद खेसारी लाल यादव ने खुद लाइव आकर सभी लोगों से माफी मांगी और आयोजक को जिम्मेदार बताया। Bihar में एनएच निर्माण में सुस्ती को लेकर हाईकोर्ट ने जताई नाराजगी। Bihar में बनने वाले हर नेशनल हाईवे समीक्षा खुद Patna high court कर रही है, जिसके तहत कोर्ट ने एनएच निर्माण में लेटलतीफी रवैया देखने पर नाराजगी जताई है। दरअसल बीते दिन राज्य में बनने वाले चार एनएच की समीक्षा हाईकोर्ट ने की, जिसके तहत Munger Mirza Chowki greenfield corridor NH Hajipur Muzaffarpur NH सतहत्तर, Mahesh Khoot Saharsa Purnia section package one NH एक सौ सात और सबौर से कहलगांव को जोड़ने वाले एनएच को लेकर कोर्ट ने समीक्षा की और एनएचएआई के साथ Bihar सरकार को निर्माण काम में आ रही रुकावट से जुड़ी हल्फनामा दायर करने को कहा है, जिसके लिए एक सप्ताह का समय दिया गया है। कोर्ट ने साथ ही जमीन मुआवजे का भुगतान करने, अतिक्रमण हटाने और एनएचएआई को जमीन सौंपने के बारे में भी पूरी जानकारी देने का आदेश दिया है। कोरोना पीड़ितों के मुआवजे भुगतान को लेकर Supreme Court ने Bihar के मुख्य सचिवों को किया तलब। कोविड 19 से जिंदगी की जंग हारने वाले लोगों के पीड़ित परिवारों को चार लाख की राशि मुआवजे के तौर पर देने का ऐलान सरकार ने किया था, लेकिन मुआवजा भुगतान न होने को लेकर के कई लोगों ने Bihar सरकार की शिकायत की, जिसको लेकर के Supreme Court ने Bihar सरकार के मुख्य सचिव को तलब किया, जिसके तहत आज दोपहर दो बजे राज्य के मुख्य सचिव को वर्चुअल सुनवाई के जरिए पेश होना पड़ा। आपको बताते चले कि इस मामले में Supreme Court ने यह तक कह दिया है कि वो कानून से ऊपर नहीं है। बताते चले कि याचिका कोविड 19 से जान खोने वाले लोगों के परिवार के सदस्य ने डाला है।
जिन्हें नियम के तहत चार लाख का अनुग्रह मुआवजा भुगतान नहीं हो सका है। वहीं साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने पचास हजार की राशि मुआवजे के तौर पर केंद्र और राज्य सरकार के आपसी सहयोग से देने की भी बात कही थी, जिसको लेकर भी चर्चा हुई। शराबबंदी कानून पर सवाल उठाने वालों को CM Nitish ऐसे देंगे जवाब। Bihar में CM Nitish कुमार की महत्वाकांक्षी कानून शराबबंदी को लेकर आए दिन विरोधी स्वर गूंज रहे हैं। आलम यह है कि एनडीए सरकार के सहयोगी दल भी कानून में संशोधन लाने की सलाह दे रहे हैं। वहीं विपक्षी दल भी शराबबंदी को लेकर नीतीश सरकार को घेर रहे हैं। हालांकि इन सब मुद्दों पर विराम लगाने के लिए CM Nitish कुमार ने एक नया तरीका ढूंढ लिया है, जिसके तहत नीतीश सरकार अब राज्य भर में शराबबंदी पर लोगों के सर्वे कराएगी, जिसके तहत कानून के लागू होने के बाद से कितना बदलाव हुआ ये पता किया जाएगा। जानकारी के अनुसार मद्य निषेध विभाग की तरफ से सर्वे कराने को लेकर एजेंसी का चयन कर लिया गया है। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक चाणक्य राष्ट्रीय विधि संस्थान के पंचायती राजपीठ और एमसी संस्थान मिलकर दो महीने में रिपोर्ट तैयार करेगी, जिसके तहत अब जनता ही शराबबंदी को लेकर राय देगी। शराबबंदी कानून में संशोधन की जानकारी खुद जदयू प्रवक्ता को नहीं मालूम। Bihar के नालंदा जिले में जहरीली शराब कांड के बाद से ही लगभग सभी सियासी दल शराबबंदी कानून में संशोधन को लेकर मांग करने लगे हैं, जिसके बाद से ये खबरें आ रही हैं कि मद्य निषेध विभाग कानून में संशोधन को लेकर तैयारी कर रहा है। लेकिन इन खबरों पर जदयू नेता कुछ भी बोलने से बच रहे हैं और अब खुद जदयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा है कि कानून में संशोधन लाने के प्रस्ताव की कोई भी जानकारी उन्हें नहीं है। जदयू प्रवक्ता ने कहा कि वो केवल शराबबंदी कानून के प्रभावी होने की बात जानते हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि CM Nitish के नेतृत्व में इतनी बड़ी मानव श्रृंखला, सर्वदलीय समिति और सर्वदलीय सहमति, सबका संकल्प और इसके आलोक में किए गए फैसले पर काम हो रहा है, लेकिन कुछ लोग राजनीतिक लाभ के लिए अपने तर्क बदलते रहते हैं। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि Bihar में शराबबंदी का फैसला लागू रहेगा। कोहली के लिए पाकिस्तानी गेंदबाज मोहम्मद आमिर का ये संदेश हुआ वायरल। कोहली द्वारा अचानक से कप्तानी छोड़ने का फैसला अभी तक कईयों को हैरान कर रहा है। दक्षिण अफ्रीका दौरे पर टेस्ट सीरीज हारने के बाद विराट ने यह फैसला लेकर समूचे क्रिकेट वर्ल्ड को चौंका दिया, जिसके बाद से ही सभी छोटे बड़े दिग्गज की प्रतिक्रियाएं आ रही है। ऐसे में पाकिस्तानी क्रिकेटर मोहम्मद आमिर ने भी विराट के लिए एक नोट लिखा है, जो कि सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। दरअसल पाकिस्तान के तेज गेंदबाज मोहम्मद आमिर ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर कोहली के साथ वाली तस्वीर के साथ लिखा कि विराट कोहली मेरे भाई, आप सही मायने में क्रिकेट की अगली पीढ़ी के कप्तान हैं, क्योंकि आप युवा खिलाड़ियों के लिए प्रेरणा के स्रोत हैं। मैदान के अंदर और बाहर कमाल करते रहिए। ये पोस्ट ने सोशल मीडिया पर जमकर धूम मचा रखी है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है Praveen Kumar, Sudha Kumari, Shankar Mukhiya, R K study centre, Prakash Badal, Sanjay Yadav, Mohammad Imtiaz, Raja Kumar, Shivram, Khushboo Kumari, Saket Kumar. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में लागू शराबबंदी कानून में कुछ बदलाव करने की जरूरत है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।